Hello everyone, welcome back to our channel Zigyan Eduvision. So हम आपके लिए दोबारा से एक नई वीडियो ला चुके हैं रिलेटेड टू नीट। जैसे कि लास्ट हमने अभी एडमिट कार्ड की वीडियो डाली थी, आज जो हम वीडियो लाए हैं वो लाए हैं neet dress code के ऊपर। अगर आप नीट का एग्जाम देने जा रहे हैं तो कुछ बातें हैं जिनका आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। ये ना हो कि सिर्फ एक dress code के चक्कर में कुछ चीज़ आपको नहीं पहन के जानी थी, उसके चक्कर में आपको जो है वो एग्ज़ाम ही ना देने दिया जाए। तो हम उन बारे में बात करते हैं कि क्या-क्या आपको अवॉइड करना है और क्या पहन के जा सकते हैं जब आप नीट का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपर वेयर की कि आप किस तरीके के ऊपर टॉप, टी शर्ट या फिर कुर्ती या फिर जो लड़के हैं वो कैसी टी शर्ट्स पहन के जो है वो जा सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लड़कियों की बात करें तो बेटा मैं कहूँगी सिंपल टी शर्ट पहन के जानी है। अब उस सिंपल टी शर्ट में भी लड़कियों की इतनी सारी कैटेगरी आती है, अलग-अलग तरीके के डिज़ाइन आते हैं। तो इस तरीके की कोई भी टी शर्ट नहीं पहन के जानी है। दिखने में ये भी प्लेन है बट इसके ऊपर यहाँ पे ये डिज़ाइन बना हुआ है, तो इस तरीके की कोई भी टी शर्ट जो है वो आपको नहीं पहन के जानी है। सिर्फ इस तरीके की एक प्लेन टी शर्ट होनी चाहिए। कोई भी प्लेन कलर की टी शर्ट आप पहन के जाइए विदाउट एनी डिज़ाइन। आप पेपर देने जा रहे हैं, एक दिन इन सब चीज़ों को छोड़ के आप जा सकते हैं। तो इस तरीके की बिल्कुल प्लेन टी शर्ट जो है वो पहन के जानी है, चाहे वो बॉयज़ हों या गर्ल्स हों, सभी को इसी तरीके की प्लेन टी शर्ट पहन के जानी है। कोई इस तरीके के डिज़ाइनर टी शर्ट या फिर इस तरीके की डिज़ाइनर शर्ट नहीं पहन के जानी है, सिर्फ प्लेन टी शर्ट पहन के जानी है। बार बार हम इसी चीज़ को कह रहे हैं। देन इसके अलावा गर्ल्स के पास एक ऑप्शन होता है कि सलवार सूट पहन के जा सकते हैं या शॉर्ट कुर्ती पहन के जा सकते हैं। तो बेटा वो जो सलवार सूट है वो भी आपका प्लेन होना चाहिए, उसमें कोई भी डिज़ाइन नहीं होना चाहिए। जैसे कि अगर हम बात करें इस टाइप की जो ये कुर्ती है, इस पर ये फ्लावर प्रिंट है, तो ये भी वो जो है वो अलाउ नहीं करेंगे। तो कोशिश कीजिए बिल्कुल प्लेन कुर्ती जो है वो आप पहन के जाएँ, प्लेन सलवार प्लेन कुर्ती जो है वो पहन के जाएँ, कोई भी डिज़ाइनर कुर्ती जो है वो नहीं पहन के जाएं। देन आप बात करें हम लोअर की कि लोअर उसमें आप क्या पहन सकते हैं। तो बेटा जीन्स को जो है वो अवॉइड करना है, जो भी जीन्स पहन के जा रहे हैं उनको अवॉइड करना है, चाहे वो रिप्ड जीन्स हो या फिर नॉर्मल जीन्स। कोशिश कीजिए कि कोई भी जीन्स जो है वो आप ना पहन के जाएं, नॉर्मल एक ट्राउज़र या फिर लोअर जो है वो पहन के जाएं, ये आपके लिए भी कंफर्टेबल रहेगा, गर्मी का मौसम है तो कोशिश कीजिएगा लोअर और ट्राउज़र में ही जो है वो जाएं, जीन्स जो है वो पहन के ना जाएं ना। और रिप्ड जीन्स तो बिल्कुल भी नहीं पहन के जानी है, नॉर्मल आप फिर भी पहन के जा सकते हैं बट इस तरीके की फटी हुई जीन्स जो होती हैं डिज़ाइनर वो आपको नहीं पहन के जानी है। देन इसके बाद इन सर ने जो ये सन ग्लासेस पहन रखे हैं ये भी अलाउड नहीं है, चाहे मेल हो या फीमेल हो, कोई भी सन ग्लासेस जो है वो नहीं कैरी कर सकते हैं आप अपने साथ। जिनको स्पेक्स लग रहा है उनका जो ये स्पेक्स है ये भी बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, इनके जो ग्लासेस हैं बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। ऐसा नहीं कि इसके ऊपर कुछ भी अगर उनको हल्का सा भी पेन चला हुआ दिख गया तो वो इसको भी अलाउ जो है वो नहीं करते हैं। देन किसी भी तरीके की वॉच जो है वो अलाउड नहीं है, चाहे वो स्मार्ट वॉच हो या फिर नॉर्मल वॉच, इस तरीके की कोई भी वॉच जो है वो आपको अलाउड नहीं है, चाहे वो बॉयज़ हों या फिर गर्ल्स हों।
देन इसके बाद गर्ल्स के अब हेयर्स की बात आती है कि भाई हेयर्स बड़े होते हैं तो उन्हें कैसे बांधना है। तो बेटा एक सिंपल ब्लैक रबड़ या फिर नायलॉन्स के जो रबड़ आते हैं, ये जो छल्ले टाइप होते हैं, ये बांध के जाने की कोशिश करें। सिंपल ऐसे एक पोनी टेल, कोई गुत कुछ भी जो है वो अलाउड नहीं है किसी भी तरीके की ब्रेड। बालों में सिर्फ एक सिंपल ब्लैक रबड़ या फिर नायलॉन रबड़ ही लगाएं। इस तरीके के कोई भी फैंसी रबड़ जो है वो अलाउड नहीं है, वहीं जो है वो आपके बालों से निकलवा दिए जाएंगे। तो कोशिश कीजिए ब्लैक और सिंपल नायलॉन के रबड़ जो है वो आप पहन के जाएं। किसी भी तरीके के इयररिंग्स जो हैं वो अलाउड नहीं है, चाहे वो बड़े इयररिंग्स हो या ये छोटे इयररिंग्स हो। कोशिश करें चाहे गोल्ड के भी हैं उनको घर ही उतार के जाएं, क्योंकि अंदर कुछ भी आपको जो है वो अलाउड नहीं है पहन के जाना। ना ही गले में कोई लॉकेट होना चाहिए, ना हाथ में आपके कोई ब्रेसलेट होने चाहिए, नॉट इवन ये टिक टैक क्लिप्स भी जो है वो अलाउड नहीं है। आप सोचे कि आप ये टिक टैक क्लिप लगा के जा रही हैं, आपके बाल आगे से कटे हुए हैं, कुछ भी है, कुछ भी अलाउड नहीं है अंदर। आप वहीं सब बाहर जब आप चेकिंग कराएंगे वहीं पे ये सब चीज़ें जो है वो उतरवा दी जाती हैं। तो कोशिश कीजिए कि घर से ही आप उतार के जाएं। कोई गोल्ड की रिंग नहीं, गोल्ड इयररिंग्स कुछ भी नहीं, इवन पैरों में भी कुछ नहीं होना चाहिए आपके, आपके हैंड्स में नेल पेंट भी नहीं होनी चाहिए। स्पेशली गर्ल्स के लिए है ये बात कि आपके हैंड्स पे नेल पेंट भी जो है वो नहीं होनी चाहिए। देन इसके बाद बात की जाए फुटवेयर की कि फुटवेयर कैसा पहनना है, तो फुटवेयर बेटा नॉर्मल जो चप्पल होती है बिना हील की, बार बार बोलूँगी एग्जाम देने जा रहे हो, किसी फैशन शो में नहीं जा रहे हो, तो नॉर्मल जो आपकी चप्पल होती है, चाहे बॉयज़ हैं या गर्ल्स हैं, कोशिश कीजिए नॉर्मल चप्पल पहन के जाए बिना किसी हील की। कोई फैंसी चप्पल नहीं पहन के जानी है, नॉर्मल चप्पल जो है वो पहन के जानी है। देन इसके बाद कुछ गर्ल्स जो है वो इस टाइम पे, अ, मेंस्ट्रुएशन साइकिल या पीरियड्स होंगे तो उनके लिए क्या दिक्कत आ सकती है, तो बेटा उनके लिए कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। पहले एक दो बार ये दिक्कत आई है, बट अब जो, अ, नीट, अ, जहाँ पे भी एग्जामिनेशन सेंटर होता है उन्हें ये बोल दिया गया है कि गर्ल्स अपने साथ सैनिटरी नैपकिन जो है वो कैरी कर सकती है, बट कोशिश कीजिए कि आप घर से ही प्रॉपर अपना जो है वो सब कुछ प्रिकॉशंस जो है वो लेके जाएँ। देन इसके बाद बात आती है कि भाई, अ, जो हमारी मुस्लिम लड़कियां हैं कि वो बुर्का पहन के जा सकती हैं नहीं जा सकती है, या जो सिख भाई हैं हमारे या बहन जो टर्बन पहनते हैं वो पहन के जा सकते हैं नहीं जा सकते हैं। तो बेटा अगर आपने फॉर्म फिलिंग के टाइम पे, अ, पूछा गया था ये चीज़ कि आप बुर्का पहनते हैं या फिर टर्बन पहनते हैं नहीं पहनते हैं, अगर आपने वो क्लिक किया है तो आप पहन के जा सकते हैं, वरना वो आपको अलाउ जो है वो नहीं करेंगे। आपके फॉर्म पे ये लिखा आया होगा कि आपने क्लिक करा है या नहीं करा अपने एडमिट कार्ड पे। तो ये सब चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है एग्जामिनेशन सेंटर पे जाने से पहले। आई होप आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे and all the best for your NEET exam.